MS Word की complete series में आज हम जानेंगे title bar में minimize, इसके बाद restore down और maximize के बारे में जानेंगे, इसके बाद close के बारे में जानेंगे, ठीक है, तो जब आप minimize पे click करते हो, तो हमारा जो software होता है, वो minimize हो जाता है, यानि hide हो जाता है task bar में, जब आप उस पे task bar पे जाओगे, उसके icon पे click करो तो वो आपको show होता है, आप जब उस पे click करोगे, तो यह होता है maximize, restore down क्या होता है, जब आप इस पे click करोगे, तो जो आपका MS Award का software होगा, वो restore down हो जाएगा, यानि small हो जाएगी इसकी window, maximize होता है, जब आप इस पे click करोगे, तो आप आपका software maximize होता है, minimize और maximize की shortcut की होती है Window प्लस D प्रेस करोगे तो Minimize हो जाएगा Window प्लस D फिर से प्रेस करोगे तो Maximize Window प्लस D से Minimize Window प्लस D से ही Maximize कर सकते हूँ Restore Down अगर आपको करना है तो Window का जो Button होता है उसको आपको Press करके यानि Hold करके रखना है और Down Arrow को Press कर देना है और अप arrow को press करोगे तो यह आपका maximize हो जाएगा ठीक है तो minimize, restore down, maximize इसके बाद close अगर आप close पे click करोगे तो आपका यह software है close हो जाएगा directly लेकिन अगर आप कुछ content लिख देते हो अपने MS Word में और अगर आपने इसको save नहीं किया इसके बाद जब आप close पे click करोगे तो सबसे पहले यह बोलेगा आपको इस content को save करने के लिए तो मैं इस document को save कर देता हूँ मैंने यहाँ पर M1 लिख दिया M1 लिखा और document वाले folder में मैंने इसको कर दिया save ठीक है मैं window e press करता हूँ यानि explorer ठीक है और यहाँ पर मैं document वाले folder में गया M1 मेरे को यह show हो रहा है ठीक है मैंने इस पर double click करके से फिर से open कर लिया ठीक है अब दिखिए यहाँ पर यह मेरा document सेव हो गया M1 से अगर मैं यहाँ पर close पर click करूंगा तो यह मेरा close हो जाएगा लेकिन अगर मैं यहाँ पर कुछ और content दुवारा लिख देता हूँ इसके बाद मैं इस पर close पर click करूंगा तो यह बोल रहा है कि आपको सबसे पहले इसे save करना पड़ेगा ठीक है अगर मैं save पर click करूंगा तो जो भी मैंने content इसमें लिखा है दुवारा वो इसमें save हो जाएगा अगर मैं don't save पर click करूंगा तो यह जो मैंने content अभी दुवारा लिखा है यह हमारा save नहीं होगा और यह software भी close हो जाएगा देखिए सबसे पहले मैं cancel पर click करके दिखाता हूँ cancel पर click करने से यह जो हमारा पास window आई है dialogue box आया है यह close हो जाएगा ठीक है अब देखिए यहाँ पर मैं don't save पर click कर रहा हूँ don't save पर click करने से क्या होगा यह हमारा software close हो जाएगा और जो मैंने अभी content इसमें दुवारा लिखा है वो save नहीं होगा don't save पर click करा देखिए मेरा software close हो गया मैं इसको open करता हूँ तो जो मैंने content इसमें दुवारा लिखा था वो save भी नहीं हुआ होगा क्योंकि हमने उसको save नहीं किया था ठीक है अब देखिए मैंने यहाँ पर content दुवारा लिखा close पर click करा अब मैं save पर click करूँगा तो हमारा यह क्या है content जो मैंने इसमें डाला यह save भी हो जाएगा और हमारा software भी close हो जाएगा देखिए close हो गया software और जो मैंने content इसमें लिखा था वो भी इसमें save हो गया होगा ठीक है अब देखिए तो देखिए वो भी save हो गया मैं यहाँ पर आपको एक चीज और बताना चाहा रहा हूं मैंने यहाँ पर control N से एक new document open कर लिया ठीक है और यह जो M1 था हमारा पुराना वाला इसको मैंने close कर दिया ठीक है अब देखिए यहाँ पर मैंने कुछ भी content लिख दिया suppose माल लेजिए हा ना content मैंने लिख दिया और मैं चाहता हूं इसको save करना या फिर मैं इसको save करना चाहता हूं तो मैंने close पे click करा ठीक है तो मेरे को यह बोलेगा भाई इसको save करना पड़ेगा मैंने यहाँ पर अपना folder select कर रहा document वाला तो मैंने क्या करा कि मेर को पता नहीं है कि अल्रेडी मैंने M1 के नाम से document बना रखा है ठीक है अल्रेडी M1 के नाम से document है मैंने फिट से इस document का M1 दे दिया और मैंने यहाँ पर save पे click करा तो यहाँ पर यह मेर को बोल रहा है कि आप इसको replace करना चाहरे हो मतलब यह बोल रहा है already आपका document है और मैंने कुछ भी नहीं देगा मैंने बस OK पे click कर दिया ठीक है अब हुआ क्या हुआ यह कि आपने अगर जो M1 जो पुराना document उसको अगर आपका वो important document होगा और आपने एक नए document में वो ही नाम दे दिया और जल्दी जल्दी में उसको close करते वक्त सेव कर दिया तो आपका जितना पुराना content होगा वो चले जाएगा अगर वो important होगा वो सब चले जाएगा और जो आपने नया लिखा था वो आ जाएगा तो यह होता है close के बारे में तो I hope आपको इसके बारे में समझ में आया जब भी आप इसको close करो ठीक है तो अपने content को save करो और हमेशा यह देखिए कि आप किस नाम से save कर रहे हो already वो नाम से exist तो नहीं है कोई document ठीक है वरना आपका पूरा document जा सकता है जैसे कि मैंने यहाँ पर यह पूरे document को delete कर दिया जो भी content था मैंने close पे click करा save पे click कर दिया अब माली जीए M1 से already document था और existing मैंने save कर दिया जब मैं अपने पुराने document को open करूंगा जिसमें मेरा बहुत बढ़िया data था open करूंगा तो मेरा वो सारा document चले जाएगा क्योंकि मैंने एक नया document बनाया उसका content delete कर दिया मैंने जल्दवाजी में close करा और मैंने save कर दिया उसी name से जो existing document था तो मेरा क्या हुआ पुराने document से सारा content चले गया तो I hope आपको close के बारे में समझ में आया हो तो मिलेंगे next video में जब तक लिए bye bye thank you and take care